दरसल सर्दी का मोसम अपने साथ तकलीफे विसात लाता है इस मोसम में बरती गई जरासी लापरवाई व्यक्ति को कई स्वास्ते संबंदी समस्याओं के चपेट में डाल सकती हैं जिसमें पेट तर समस्या सबसे आम बात है जी हाँ, आपको बता दें कि सर्दी के मोसम में ठंडी शीत लहरें स्वास्ते के लिए बहुत खतननाक होती हैं जिससे पेट तर पेट में एठन और लूज मोसम जैसी समस्याओं हमारे समक्षूत्पन हो जाती है साथी खानपान में आए बदलाव के कारण रोग परतिरोदक शमता कमजोर हो जाती है जिससे शरीट छोटी मोटी बिमारियों की चपेट में जल्द आ जाता है और पाचन किरिया में गड़बडी पैदा होने लगती है जिससे अचनक पेट की बहुत सी बिमारियां उभर कर बहार आती है अचनक उठने वाले इस पेट दर्द की समस्या को दूर करने के लिए आज हम आपके लिए कुछ घरिलो उपचाल ले कर आए हैं जो आपको इस समस्या से निजात दिलाने में कारगार साबित हो सकते हैं ठन्ड के मोसम में पेट दर्द की समस्या को दूर करने के लिए मेथी का दाना कारगार उपाए है इसके लिए आप आदे चमच मेथी को हलका भून ले अब उसमें एक चोथाई काला नमक डाले और गरम पानी से इसका सेवन करें आपको बता दे कि मेथी की तासीर गरम होती है जो पेट दर्द के साथ गैस समद्दी समस्या को जल्द दूर करती है हिंग अजवाईन और काला नमक पेट दर्द समस्या को दूर करने के लिए रामबान सिध हो सकता है इसके लिए आप थोड़ा हिंग आधा चमच अजवाईन और आधा चमच काला नमक का चूरन बना ले अब इसका गुनगुने पानी से सेवन करें ये जल्द ही आपको पेट दर्द से निजाद दलाईगा साथ ही आप इसका चूरन बना कर रख सकते हैं और ठंड के दिनों में खाना खाने के बाद इसका सेवन कर सकते हैं सर्द के दिनों में पेट दर्थ होने पर आप गरम पानी की थैलिया बोटल से पेट की सिकाई कर सकते हैं इससे आपको पेट दर्थ से जल्द रहत मिल सकती है यदि आप लूज मोसन से परिशान हैं तो आप दिन में दो से तीन बार नीबू की चाय का सेवन करें नीबू की चाय बनाने के लिए आप सबसे पहले गरम पानी में एक चुटकी चाय पत्ती नीबू का रस डाले। आप उसे थोड़ी देर पकने दे। इसके बाद आप इसे पी सकते हैं, ये पेट में कब्ज और दस्त जैसी समस्यों को दूड करने में कारगार साबित होगा। जहां दस्त के कारण व्यक्ति को बार-बार बातरूम जाना पड़ता है, वहीं कब्ज की समस्यों होनी पर पेट ठीक से साफ नहीं होता। जिससे व्यक्ति काफी ऐसा हिज महसुस करता है। इस इस्तिती में आप अधिक से अधिक गरम पानी का सेवन करें। साथी कब्ज की समस्या से निजात दिलाने में बेकिंग सोडा काफी लाब धायक सिध होगा। इसके लिए आप एक चमच बेकिंग सोडा को तीन चुथाई गरम पानी में डाल कर मिक्स करें और इसका सेमर करें। यह आपकी कब्ज की समस्या को दूर करेगा। फलाल के लिए इतना ही ऐसी ह से से जुड़ी जरूरी जानकारियों के लिए जुड़े रहें क्रिपाशक्ति के साथ। कर दो कर दो